आरोग्य अंक में पक्षाघात की अनुभूत चिकित्सा। पक्षाघात का प्रकार, पक्षाघात शरीर के किसी भी अंग में हो सकता है। आंख का पक्षाघात, अंगुलियों का पक्षाघात, जीभ का पक्षाघात, सीधे हाथ एवं पैर का पक्षाघात, वाम भाग का पक्षाघात, अर्धांग का पक्षाघात। इसमें कमर से नीचे का अंग रह जाता है। पक्षाघात में शरीर के अंग मुड़ जाते हैं, अनेक बार मुड़ते नहीं हैं, परंतु उनकी क्रियाशीलता नष्ट हो जाती है। अंगों में रक्त का संचार तो रहता है, परंतु इसकी गति बहुत ही क्षीण रहती है। वह रोगी पर आश्रित हो जाता है। वह अपने को अपाहिज तथा दूसरे को दया का पात्र समझने लगता है। प्रत्येक रोगी को ये समझ लेना चाहिए कि ये रोग सर्वथा साध्य नहीं है। किसी कुशल चिकित्सक के निर्देशन में यह निन्यानवे प्रतिशत ठीक भी हो सकता है। रोग उत्पत्ति के कारण कुछ ऐसे प्रधान कारण हैं जो पक्षाघात को जन्म देते हैं। यदि सामान्य रूप से इन कारणों से सावधानी बरती जाए तो पक्षाघात रोग से बचा जा सकता है। पहला है विद्युत करंट लगने से अनेक बार मृत्यु ना होकर के कोई अंग विशेष झटका लगने से निष्क्रिय हो जाता है। प्रत्येक शरीरधारी मनुष्य के शरीर में 12 वोल्ट की विद्युत प्रवाहित होती रहती है। यदि इससे दुगनी या तिगुनी विद्युत शरीर में प्रवाहित हो जाए तो पक्षाघात होने रोग का होना संभव है। अति प्रसन्नता या विषाद की स्थिति में हृदय द्वारा रक्त का प्रवाह अधिक गति से होने लगता है, जिससे शरीर के किसी अंग विशेष में विद्युत का घर्षण बढ़ जाता है तथा वह अंग पक्षाघात रोग से ग्रस्त हो जाता है। अतः अति प्रसन्नता या विषाद के अवसरों पर अधिक भावुक नहीं होना चाहिए। यथासंभव समभाव से विचरण करना चाहिए और अधिक संग्रह परिग्रह तथा संबंधों में आसक्ति नहीं रखनी चाहिए। इससे शरीर एवं मन स्वस्थ रहता है। दूसरा, किसी दुर्घटना या मारपीट के कारण अंग विशेष में गहरी चोट लग जाने से भी उस अंग की क्रियाशीलता नष्ट हो जाती है। अतः ऐसी स्थिति में उस अंग की चिकित्सा तुरंत करानी चाहिए। लंबी उपेक्षा पक्षाघात को स्थायित्व दे सकती है। तीसरा, अधिक शीत या ठंड लग जाने से भी अंगों में संज्ञा शून्यता आ जाती है। प्रायः जो पुरुष ठंड में खुले आकाश के नीचे शून्य से भी कम सेल्सियस तापमान पर काम करते हैं और उनके शरीर की उष्णता आयु के परिमाण से कम होती है तथा जो महिलाएँ ठंड में कार्य करती हैं उनको भी पक्षाघात होने की संभावना अधिक रहती है। चौथा है, जो मनुष्य प्राय तनावग्रस्त रहते हैं उनको भी पक्षाघात रोग होने की संभावना रहती है। पांचवा है, यौन असंतुष्टि भी पक्षाघात का कारण बनती है।
छठा, जिन मनुष्यों के भोजन में वात शामक वस्तुएँ जैसी हींग तथा लहसुन का अभाव रहता है, उनको भी ये रोग संभावित है। हमारे धर्म ग्रंथों में तामसी पदार्थ होने से लहसुन का अत्यांतरिक, आंतरिक प्रयोग वर्जित है। अतः लहसुन का उपयोग न करके शुद्ध हींग का उपयोग किया जा सकता है। व्यक्ति यदि 50 मिलीग्राम भुनी हुई हींग को सेंधा नमक के साथ प्रतिदिन खाली पेट खाए तो उसे जीवन में पक्षाघात होने की संभावना नहीं रहती। हींग वात का नाश करने में पूर्ण सक्षम है। जो मनुष्य वात उत्पादक वस्तुओं का अधिक सेवन करते हैं, उनको पक्षाघात की संभावना अधिक रहती है। पक्षाघात चिकित्सा संसार में रोग निदान की अनेक पद्धतियाँ प्रचलित हैं, जैसे आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक, मंत्र, तंत्र, यंत्र चिकित्सा, सिद्ध योग, एलोपैथिक, योगासन, एक्यूप्रेशर, urine therapy, holy healing, ध्यान योग, सूर्य ऊर्जा, जल चिकित्सा, प्राकृतिक चिकित्सा, चुंबक चिकित्सा आदि। ये अनुभव में आया है कि आयुर्वेदिक तथा होम्योपैथिक एवं मंत्र चिकित्सा से पक्षाघात रोग को अधिकतम ठीक किया जा सकता है। चिकित्सा तथा औषधियों, औषधि में विश्वास, मन की एकाग्रता तथा विश्वास रोग के निदान में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। यदि आपके मन में चिकित्सक तथा औषधि के प्रति उत्तम भाव नहीं है तो कोई भी औषधि रोग को ठीक नहीं कर सकती। रोगी का आत्मविश्वास, भगवत कृपा तथा औषधि का गुण प्रभाव और चिकित्सक एवं परिजनों का सद्व्यवहार रोगी को शीघ्र स्वस्थ करने में चमत्कारी प्रभाव रखती हैं। क है आयुर्वेद चिकित्सा। एक किलो सरसों का शुद्ध तेल 100 ग्राम लहसुन की मीगी अर्थात गुदा या गरी 25 ग्राम अजवाइन तथा 10 लौंग लें। साफ कढ़ाई में इन्हें डाल करके तब तक उबालें जब तक लहसुन की मीगी जल कर काली एकदम नहीं हो जाए। इस तेल की मालिश रात्रि में करें। जिस अंग पर पक्षाघात का प्रभाव है उस अंग के साथ साथ उसके विपरीत अंग कर भी, अंग पर भी मालिश करें। अर्थात सीधे हाथ की ओर रोग हो तो उल्टे हाथ की ओर मालिश करें। नब्बे दिन तक मालिश करने से रोग का शमन हो जाएगा। साथ ही निम्न योग का भी प्रयोग करें।
स्वस्थ गाय सींग वाली का गोबर एक किलो तथा 250 ग्राम गौमूत्र, ये दोनों ही ताज़ा तथा भूमि पर गिरे हुए ना हो। गौमूत्र तथा गोबर को ठीक से मिला करके रोगग्रस्त अंग पर हर सुबह मालिश करें। ख है होम्योपैथिक औषधि। किसी भी प्रकार का पक्षाघात हो, होम्योपैथी की निम्न औषधियाँ लगभग आठ दिन तक तीन तीन घंटे के अंतराल से प्रतिदिन दें। उसके पश्चात सोलह दिन तक छः छः घंटे के अंतर से दें। तत्पश्चात प्रति सोमवार केवल नंबर एक और नंबर दो औषधि ही दें। पहला है इलेप्स कैरानिलस दो सौ शक्ति, दो कोनियम दो सौ शक्ति, दूसरा कोनियम दो सौ शक्ति, तीसरा कास्टिकम दो सौ शक्ति, चौथा जेलेसियम सैंपल दो सौ शक्ति। यदि सीधे कंधे से बां तक दर्द हो तो बेलोडोना 200 शक्ति केवल दो दिन बाद। औषधि देते समय या लेते समय रोगी इस मंत्र का उच्चारण करें। औषधम जाह्नवी तोयम वेद्यो नारायणो हरि। गंगा जल समस्त प्रकार के विषाक्त कीटाणुओं और प्रतिकूल वात आदि का शमन करने में समर्थ है तथा भगवान ही एकमात्र जगत के वैद्य और गुरु हैं। अतः उनका निरंतर नाम स्मरण होना ही चाहिए। ग है मंत्र चिकित्सा। मंत्र चिकित्सा में मुख्य रूप से भगवान नाम जप, मंत्र जप और अनुष्ठान आदि की प्रधानता रहती है। मृत्युंजय मंत्र के प्रभाव से बड़े बड़े अरिष्ट सहज ही दूर हो जाते हैं। भगवान जी के नाम में अनंत शक्ति सन्निहित है। दिल्ली स्थित कई बड़े अस्पतालों में निम्न मंत्र का सफलतम परीक्षण किया गया है तथा अनेकों रोगी इससे लाभ प्राप्त कर रहे हैं। अच्युतम अच्युत अनंत गोविंद उच्चारण भेषजात नश्यन्ति सकला रोगा सत्यम सत्यम वदामह्यम। अर्थात भगवान कृष्ण के ओम अच्युताय नमः, ओम अनंताय नमः, ओम गोविंदाय नमः, इस नाम रूपी औषधि का उच्चारण जप करने से समस्त रोगों का नाश हो जाता है।
ये मैं सत्य सत्य कहता हूँ, पक्षाघात के रोगी को उपयुक्त जो तीनों उपाय बताए गए हैं, उन सब का यथाविधि नित्य प्रयोग करना चाहिए। रोगी को निराश नहीं होना चाहिए। उसे ये धारणा रखनी चाहिए कि मेरा स्वस्थ सुधर रहा है, मैं चलने फिरने तथा काम करने में समर्थ हूँ। भगवान जी की मुझ पर पूर्ण कृपा है। मेरा पूर्वकृत पाप कर्म का फल क्षीण हो रहा है। अपने सहयोगी परिजनों का उपकार मानना चाहिए, क्रोध नहीं करना चाहिए तथा परिजनों को भी रोगी को भार स्वरूप ना मान करके उसकी सेवा करनी चाहिए। संसार में कोई रोग ऐसा नहीं है जो प्रारब्ध कर्म के क्षय होने पर ठीक ना हो। ध्यान दे, रोगी को मल अवरोध नहीं हो, उसके लिए उसे होम्योपैथी की क्लोनसोनिया 200 शक्ति के एक खुराक रात्रि को प्रत्येक चौथे दिन दें। सदाचार से ही रहित मनुष्य आरोग्य, आयु, संपत्ति प्राप्त नहीं कर सकते।